हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और ये हम अगला वीडियो लेकर के आए हैं साझेदारी संलेख का, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं partnership deed. क्या होता है ये? देखो, अक्सर एग्जाम में पार्टनरशिप, अ, साझेदारी संलेख क्या है, अ, इसके लिए पूछा जाता है, और इसके महत्वपूर्ण जो बातें हैं, बिंदु हैं, पॉइंट्स हैं, उनको अक्सर पूछा जाता है। तो इस वीडियो में ये बिल्कुल क्लियर होने वाला, बहुत इजीली क्लियर होने वाला है। आप देखिए और मैं समझाता हूं। सबसे पहले बताएं साझेदारी संलेख क्या होता है। देखो, साझेदारी किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक लोग मिलकर के जो आपस में एक बिजनेस स्टैंड करते हैं उसी को हम साझेदारी कहते हैं। अब भाई जब कई लोग मिल रहे हैं तो आज तो चलिए सब में बहुत अच्छा प्रेम है, मनमुटाव नहीं है, सब एक दूसरे की, आ, इमेज को समझ रहे हैं, एक दूसरे से प्रेम भी है। और कल को अगर कहीं पर कोई बात आ जाए तो ऐसा ना हो कि आपस में कोई समझौता ना होने पाए, ओके, या आपस में कभी मनमुटाव हो जाए तो बिजनेस को ऐसी की तैसी हो जाए। इसलिए सब क्या करते हैं कि भैया एक पेपर पर सारी शर्तों को, सारी बातों को लिख करके रख लेते हैं, इसी को कहते हैं साझेदारी संलेख। साझेदारी संलेख दो शब्दों से मिलकर के बना है, साझेदारी प्लस संलेख। साझेदारी का मतलब तो आपको पता ही है कि जब, आ, बहुत सारे लोग मिलकर के, आ, एक बिजनेस फर्म बनाते हैं और साथ में व्यापार करते हैं उसे साझेदारी कहते हैं। और संलेख का मतलब है कि उसके साथ में जितनी बातें तय हुई हैं उन सबको लिख लेना, साझेदारी संलेख कहलाता है। ओके, और ज़्यादा अच्छे से पूरा डिटेल के लिए तो आपको पीडीएफ परचेज करना होगा। और यहां पर मैं बताऊं, साझेदारी संलेख क्लियर होने के बाद में वो पॉइंट्स जो साझेदारी संलेख में होते हैं क्या-क्या होता है। आइए, नंबर एक, फर्म का नाम व पता। ये चीजें साझेदारी संलेख में लिखी हुई होती हैं कि भाई फर्म का क्या नाम होगा और क्या एड्रेस होगा। दूसरे नंबर पे साझेदारों के नाम व पता। अब भाई फर्म का नाम पता तो होता ही है, लेकिन साझेदारों में भी जो नाम है और एड्रेस है वो सब लिखे हुए होते हैं, जिससे कल को कहीं अगर किसी के साथ में विवाद हो जाए तो समझ लो कि सारे लोगों का डिटेल फर्म के साथ में मिल जाए। कहीं पर कोई बात विवाद हो जाए, कोई दिक्कत आ जाए, तो कम से कम, अ, कानूनी प्रक्रिया में यह जाना जा सके कि हाँ इसका कौन-कौन साझेदार है, कौन-कौन जिम्मेदार है, कहीं एक ही व्यक्ति को ना ठहरा दिया जाए। ओके, इसलिए सबका नाम पता होता है। तीसरी चीज, चलिए, साझेदारों के हस्ताक्षर। जो partnership deed होता है उसमें जितने भी पार्टनर्स होते हैं सभी के सिग्नेचर भी किए हुए होते हैं। ओके, और जिससे कि वो कल को ये ना कहें कि नहीं हम इस, अ, फर्म के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। ओके, और इसके बाद में चौथे नंबर पे फर्म की स्थायी मोहर। स्थायी मोहर इसलिए कहते हैं कि जैसी मोहर एक बार बन गई वैसी ही फर्म की मोहर रहेगी, और मोहर कहते हैं स्टैंप के लिए, ठीक है, जिससे कि फर्म एक जिम्मेदार हो सके जितने भी लेन देन कर रही है। पाँचवें नंबर पे व्यापार की प्रकृति। व्यापार की प्रकृति का मतलब सीधे सीधे यह है कि बिजनेस का नेचर कैसा होगा, किस प्रकार का बिजनेस होगा, उसके लिए हम कहते हैं। छठे नंबर पे व्यापार करने का क्षेत्र, यानी जो बिजनेस है वो कहां कहां तक किया जाएगा, कितने एरिया तक किया जाएगा, ये भी आ, इसी में संलेख में पहले से ही लिख दिया जाता है और उसी के पर्पज से आ, पूरा आ, आगे का मसौदा तैयार किया जाता है, आगे की योजना तैयार की जाती है, ठीक है। इसके बाद में सातवें नंबर पे, ये ऊपर नीचे हो जाए कोई फर्क नहीं है, पूंजी का विवरण, यानी इसमें कौन कितना पैसा ला रहा है वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिख दी जाती है कि भैया किसकी कितनी पूंजी है, जिससे अगर अचानक किसी व्यक्ति के साथ में कोई दुर्घटना हो जाए, किसी की मृत्यु हो जाए, है, कोई और दिक्कत आ जाए, तो कम से कम उसके जो आगे आने वाली पीढ़ी है उसके साथ में पूरा पूरा सही सही हिसाब किताब किया जा सके। आठवें नंबर पे लाभ हानि का बंटवारा, ये भी आ, इसमें साझेदारी संलेख में लिखा जाता है कि भाई लाभ हानि को जो प्रॉफिट हो रहा है या लॉसेस होंगी उसको किस रेशो में आ, बांटा जाएगा। अब इसी के साथ में नौवें नंबर पे कार्यों का बंटवारा। कार्यों का बंटवारा का मतलब यहाँ पर यह है सीधा सा कि जितने भी कार्य हैं उनको भी आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, ठीक है, कि कौन व्यक्ति कौन कौन से कार्यों के लिए देखेगा, ठीक है। दसवें नंबर पे होता है पूंजी पर ब्याज की व्यवस्था। पूंजी पर ब्याज की व्यवस्था का मतलब है कि जितनी जिसने पूंजी लगाई है उसको कहीं पर कोई ब्याज तो नहीं देना है, देना भी है या नहीं भी देना है, तो ये साझेदारी संलेख में ही तय कर लिया जाता है। दस पॉइंट हो गए। चलिए ग्यारहवां पॉइंट, मैं बुक से बहुत ज़्यादा सरल लैंग्वेज में पढ़ाता हूँ और बुक से ज़्यादा हमारे जो नोट्स होंगे वो इजी भी होते हैं और हेडिंग्स उनमें बहुत ज़्यादा होती हैं। अब यही ऊपर नीचे हो सकती हैं, यही सारी चीज़ें वहाँ पर होती हैं और इनके बारे में डिटेल में भी होता है, तो वहाँ से बच्चों की तैयारी वास्तव में बहुत अच्छी हो जाती है, ठीक है। और इसके बाद में अगला जो पॉइंट होता है वो होता है साझेदारों के अधिकार, मतलब जो साझेदार हैं उनके अधिकार क्या-क्या होंगे, क्या-क्या उनके राइट्स होंगे, उन्हीं राइट्स के बेस पे वो अपने जो कार्य हैं उनके लिए वो पूरा करेंगे। तो ये भी ज़रूरी है स्पष्ट करना कि साझेदारों के क्या-क्या अधिकार होंगे और क्या-क्या कर्तव्य होंगे, ठीक है। अधिकार और कर्तव्य से ही साझेदारी पूरी चलती है, ठीक। बारहवें नंबर पे साझेदारों को कमीशन व वेतन, यानी साझेदार जितने भी हैं उनको वेतन या कमीशन तो नहीं देना, इसका भी पूरा वर्णन, आ, इसी साझेदारी संलेख में किया जाता है। और साझेदारी संलेख से इसी कारण से कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं होता है। ठीक है, तेरहवें नंबर पे हिसाब किताब का अधिकार। ठीक, देखो इसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति के लिए जिम्मेदारी सौंप दी जाती है कि जितना भी फर्म का लेन देन हो रहा वो हिसाब किताब को स्पष्ट रूप से रखेगा। सारे साझेदार जब चाहें उसके लिए देख सकते हैं, लेकिन जो हिसाब किताब रखने का तरीका है, हिसाब किताब रखने का अधिकार है, वो एक व्यक्ति इनको जरूर रखेगा। ठीक है, इसके बाद में जांच पड़ताल का भी अधिकार रख सकते हैं। कौन कौन रख सकता है? जांच पड़ताल का अधिकार। ठीक है, यानी सभी साझेदार एक दूसरे की अगर जांच पड़ताल करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, ये रिटर्न में होना चाहिए। ठीक है, पंद्रहवें नंबर पे नए साझेदार के प्रवेश के नियम, यानी कोई नया अगर साझेदार आता है तो उसके संबंध में कौन-कौन से नियम होंगे, क्या-क्या उसके लिए करना होगा, क्या-क्या हमें, आ, उसके साथ में चीज़ों को फॉलो करना होगा। ठीक है, और ये सारी चीज़ें नए साझेदार के साथ में होती हैं कि वो पूंजी लाएगा तो कितनी लाएगा, कितना उसे रेशो में अनुपात में हम लाभ देंगे, कितनी वो हानि बियर करेगा, ख्याति, अ, का जो हिस्सा है उसे नकद लिया जाएगा या नहीं भी लिया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें। इसके बाद में सोलहवें नंबर पे साझेदारी का समय, यानी समय का मतलब है कि कितने दिनों तक ये साझेदारी चलती रहेगी। वैसे व्यापार स्थापित होने के बाद कोई निश्चित नहीं होता कब व्यापार का समापन होगा, लेकिन यहां पर पहले से तय कर लिया जाता कि हम लोगों का मकसद है कितने लंबे समय तक साझेदारी हमारी चलती रहेगी। ओके, और इसके बाद में साझेदारी के समापन का समय, यानी कब साझेदारी को समाप्त कर दिया जाएगा, ये भी व्यवस्था पहले से ही साझेदारी संलेख में तय कर ली जाती है कि वो कौन-कौन सी परिस्थितियां होंगी, उन परिस्थितियों के आधार पर साझेदारी के लिए the end कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये साझेदारी के समापन की व्यवस्था होती है। और, अ, साझेदारी एक लंबे समय तक चलने वाला प्रोसेस है, यहाँ पर समय जो होता है उसके बावजूद भी जो साझेदारी है उसे आगे बढ़ाया जा सकता है। 18 नंबर पे साझेदार की मृत्यु हो जाने पर नियम, यदि किसी साझेदार की किसी भी दुर्घटना के कारण या किसी भी तरीके से अगर, आ, मृत्यु हो जाती है तो क्या उसके संबंध में नियम होंगे, क्या-क्या तरीके होंगे, इन सारी, आ, चीज़ों, आ, पर भी, आ, पहले से ही डिस्कस कर लिया जाता है। ठीक है, 19वें नंबर पे साझेदारी व्यापार की ख्याति की गणना। जो साझेदारी व्यापार होता है उसकी जो गुडविल है वो जनरेट, अ, जो हो जाती है, तो उसका हम वैल्यूएशन करेंगे तो किस तरह से करेंगे, ठीक है। और अगर नहीं करेंगे तो फिर कोई बात ही नहीं है। लेकिन मोस्टली, अ, साझेदारी, अ, जब होती है तो उसमें कुछ ना कुछ गुडविल जरूर पैदा हो जाती है। गुडविल कहते हैं किसके लिए? किसी भी व्यक्ति का प्रसिद्ध हो जाना, जनता का विश्वास बनना, है, मार्केट में उसका नाम हो जाना, यही हमारी क्या कहलाती है, प्रसिद्धि कहलाती है। लेकिन इसको हम दूसरे तरीके से सिखाते हैं। हम ये सिखाते हैं कि आप अगर बाजार में जाते हो और आपको जितने रुपए का उधार माल मिल जाता वही आपकी क्या है, ख्याति है। अगर तुम मार्केट में जाते हो, दुकान वाला तुमको देखता है और कहता है हाँ रे भाई ये बहुत अच्छा व्यक्ति है, हमारा पुराना ग्राहक है, और इसको दे, जितना मांगे उतना दे दो, पैसे तो आ ही जाएंगे, अपना घर है, ठीक। ऐसी आपने बातें कहते हुए देखा होगा, समझ लो वो तुम पे ट्रस्ट करता है, तुम्हारी गुडविल है। और तुम किसी की दुकान पे जाते हैं, अगर तुमको वो दस रुपए का सामान उधार देना नहीं चाहता, इसका मतलब तुम्हारी गुडविल नहीं है, ठीक है। दोनों चीजें हैं। अगर उसका नियम ही बना रखा है हम उधार देंगे ही नहीं किसी के लिए, तब तो बात अलग है। लेकिन वो उधार भी बेचता हूं, आपको नहीं दे रहा, इसका मतलब आपकी गुडविल नहीं है। और वो किसी को भी नहीं दे रहा है तो जाहिर सी बात ऐसा भी नहीं कि आपकी गुडविल नहीं है, आपकी गुडविल तो है, लेकिन भाई उसके रूल्स और रेगुलेशंस अलग हैं, ठीक है। और बीसवें नंबर पे साझेदारी नियमों को तोड़ने पर दंड, ठीक। यानी कोई भी साझेदार अगर साझेदारी के नियमों को तोड़ता है तो उसे जरूर दंडित किया जाएगा, और जो उसे दंडित किया जाएगा तो किस तरह से किया जाएगा, क्या दंड दिया जाएगा, ये भी साझेदारी संलेख में ही पहले लिखा हुआ होता है। तो बीस हो गए, बहुत हैं, वैसे तो मुझसे कहोगे पच्चीस छब्बीस सत्ताईस लिखा दूंगा, लेकिन इतना पर्याप्त है यार, इतनी हेडिंगें इतने पॉइंट्स के बारे में अगर दो दो लाइनें लिखोगे तब कम से कम पेज भरे जाएंगे तीन चार, ठीक है। तो इस तरह से ये आपने देखा कि ये साझेदारी संलेख होता है, और साझेदारी संलेख के बिना सब कुछ अधूरा है। और एक वीडियो इसके तुरंत बाद बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, साझेदारी के समापन की विधियां बहुत पूछा जाता है। ओके, तो आइए, अ, ये वीडियो यहीं पर दी एंड करते हैं, अगली वीडियो आपके साथ।